क्रिशन सुदामा की एक कहानी भगतों तुमको आज सुनानी एक ब्रामड है एक गनशा शाम रादे शाम भुलू शाम रादे शाम क्रिशन सुदामा की एक कहानी भगतों तुमको आज सुनानी एक ब्रामड है एक गनशा शाम रादे शाम भुलू शाम रादे शाम हो विद्या ग्रहण वो करना चाहे पढ़ने को गुरु कुल में आए गुरु चरणों में करे प्रणा चुरु किया पढ़ने का का हो जो भी गुरु जन पाठ पढ़ाते शुबह साम उसको दोहराते जो भी गुरु जी देते का पूरा करते उसे तमाम हो गुरु माता ने क्रिशन बुलाए और बचन ये उन्हे सुनाए हाथ जोड बोले घन शाम क्या है मेरे लायक का हो बोली मुझे पकाना खाना लेन लकडिया बन में जाना शी से जोका कर बोले शाम होगा जो बतलाया का फिर तो सुदामा को है बुलाया भूना हुआ कुछ चना मगाया करने लगोगी जब आराम खाले ना इसे तुम और शाम लेने लकडिया वन में आए काले काले बादल छाए भूले सुदामा से घन शाम आओ करे दूडा राम फिर तो काली घटाए छाए आधी और वारिस है आए ठंडि सी धर धर का पिशा यही सुदामा का अंजा भूक उन्हे जब लगी सताने लग सुदामा चने वो खाने नीचे से बोले घन शाम मित्र लगे हो क्या तुम खाए मित्र से अपने भेदे न खोला जूट सुदामा ने है बोला ठंडि की कालड बजे रहे दा खाने को कुछ भी नहीं शाम हो गुरू से कपट मित्र से चोरी या भै निर्धन या भै कोड़ी लगे सोचने फिर घन शाम सही गिया ना तुमने का हो शिच्छा पूरण कर वो आए फिर किसमत ने खेल रचाए बने दारिक अधीस है शाम और सुदामा अपने गाम हो अर धांग ने बन आई सुसीला सिरी क्रिष्ण दिख लाए लीला अपने अपने लग गए काम एक सुदामा एक घन शाम हो बड़ा ही निर्धन हुआ सुदामा राज करे महलो में कान है क्या ये होना था अन्जां रटी सुलामा शाम हिशा हो घर में ना खाने को दाना पहने बस्त्र फटे पुराना ये क्या कर दिया तुमने शाम रटी सुलामा शाम हिशा उन्हे सुसीला लगी समझाने ना घर में खाने को दाने कौनी करम पढ़िया गियान भूख से निकल रही है प्राण फिर ये सुदामा ने बत लाया किया करम में रे आगे आया वनमी गए थी मैं और शाम खाई मैंने चने तामा हो मित्र से मैंने दगा किया है निर्धनता का सापलिया है बोना था ये ही अन्जाम मैं हूँ रंक और राजाशाम बोली सुसीला स्वामी जाओ माफी उन से मांग के आओ माफ करेंगी तुमको शाम बड़ी दयालू है घनशाम हो है द्वार का धीस निराले खाने के पड़े हमको लाले दे देंगे धोड़ा धनशाम मिटेंगे अपने काश्ट तामा हो बोले सुदामा मैं नहीं चाहता मांगने से मर ना है अच्छा ना पेह चानी अब मुझे शाम मैं हू रंक वे राजाशाम हो क्यूं तेरी मती गई है मारी किसमत का ये दोस है प्यारी ना मैं मांगू ना दिशाम अपनी मुख पे धरो लगा रोवे सुसीला सिसक सिसक है आखिर ये लिया काहे हट है आखिर बात लियूने की माहा चले सुधा मारट दे शाम नंगे पार राह कटीली भूख से सूरत पड़ गई पीली जब ते चले वो शाम का नाम शाम रादे शाम बोलो शाम रादे शाम ओ जब वो द्वारी का नगरी आए आखे देख गई चोधिया है कहा सुधा मारे कहा शाम शाम रादे शाम बोलो शाम रादे शाम ओ द्वार पाल ने उनको रोका भीतर जाने से है टोका ये भी चू तेरा क्या काम रटते हूँ यहां राजाशा ओ द्वार पाल से कह सुधामा मैं स्री कृष्ण का त्यार पुराना उनसे एक जरूरी काम कहा मिलेंगे मुझे कुशा ओ बात सुधामा ने जो बोली द्वार पाल कर रहे ठी ठोली तुम हो कहा और कहा वो शाँ नहीं मिलेंगे तुम से शाँ हो कह सुधामा भीतर जाओ मेरा ये शन देश सुनाओ दोड़े दोड़े आएंगे शाम लेंगे हो मुझे को पहचान हो द्वार पाले ने विनती मानी जाके बताई सारी कहानी भावक हो कर दोड़े शाम आए मिलने नंगे पाँ हो आन सुधामा गल लगाएं महल कभी तर वो ले आएं अपना सिंगा असन सौब के शाम दोड़े रगे हैं उने के पाँ हो मित्र की हालत देख के रोए अस्रू जल से पैर है धोएं देखे रही है रानितामा नीर बहाएं कैसे शाम हो नए वस्त्र है फिर पहनाएं बोले क्या में रेली लाएं कहे सुदा माहे मेरे शाम तोड़े चावल लाया मा ओ तीन हे मुठी चावल पाएं दो मुठी तो शामन खाएं रोक दिये रुक मडेन शां ये क्या करते हो घन शां तीनों लोक जो ये ले लेंगे शामी हम फिर कहां रहेंगे सुने कर ये मुस्काई शाम नहीं सुदा माँ पाएं जां अच्छे अच्छे वेंजन खाएं चिंता सुसेला की भी सताएं बोले अब जाने दोशां जाता हूं मैं अपने गां हो धूमधाम से हुई बिदाई किन तो उनको रास ना आई सोचा मित्र है कैसी शाम जो सोचा था हुआ नाकाम लोट के जब वो वापिस आए अपनी कुटिया भी ना पाएं ये क्या हो गया मेरे शाम कागरी मेरी कुटिया शाम किसने सुन्दर महले बनाया मेरी कुटिया को है गिराया भी गड़ी गए ले रे सब काम अच्छा मिला मुझे हो शाम हूँ सुनी आवाज है जानी पहचानी महल में खड़ी सुसे लादानी सोची रहा था मैं क्या शाम तुम मीत्र से अच्छी हो शाम हूँ क्रिशन सुदामा की ये कहानी डीयस पाले की सुने जुबाने हूँ जी सुरे से ने लेकर ना रिख दी है ये कथा तामा